हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे मूंग दाल का बहुत ही पौष्टिक वाला नाश्ता, जो बिल्कुल झटपट बन के रेडी हो जाएगा, बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आएगा। आप इसे टिफ़िन में भी दे सकते हैं या फिर आप breakfast में इसको सर्व कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं Shaifali Saxena आप सबका स्वागत करती हूँ अपने Cooking Adda पर। तो अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन का बटन भी दबाना और मुझे फॉलो कर सकते हो फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी। तो और इस रेसिपी को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप मूंग की दाल रात को भिगो के रख दी थी। जैसे सुबह सुबह बनाना हो तो आप रात को दाल भिगो दें। तो ये मूंग की धुली दाल है, इसको मैंने रात को भिगो दिया था अच्छे से धो के पहले। और अब मैं इसका पानी हटा के इसको मैं पहले पीस लेती हूँ। तो ये देखिए, मैंने अच्छे से इसको पीस लिया है और बहुत कम पानी इसमें इस्तेमाल किया है। लगभग आधा कप मैंने पानी यूज़ किया है और इसको थोड़ा सा ज़्यादा मैंने इसको पीसा है ताकि मुझे फेंटना ना पड़े। लेकिन फिर भी इसका टेक्सचर देखिए एकदम फ्लफ़ी हो रहा है। तो ये कमाल है रात को अच्छे से भिगोने का। तो अब हम इसके अंदर थोड़ी सीजनिंग कर लेते हैं। यहाँ मैं आधी छोटी चम्मच से भी कम ले लेती हूँ नमक, क्योंकि नमक बहुत ज़्यादा नहीं अच्छा लगता है इसमें, इसलिए नमक थोड़ा कम ही डालें। तो बस नमक डालने के बाद मैं यहाँ पे कुटी हुई लाल मिर्ची भी डाल देती हूँ, एक चौथाई टीस्पून, और इसको भी मैं डाल देती हूँ अच्छे से। ये बहुत ज़्यादा तीखी नहीं है तो बच्चे बड़े सबको खा सकते हैं बहुत आसानी से। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ पालक। पालक मैंने अच्छे से धो लिया है और ये आधा कप पालक है, अच्छे से धो के आप इसे काट लें और इसमें ऐड कर दें। तो जो बच्चे पालक नहीं खाते हैं तो आप इस तरीके से इसमें डाल के आप बच्चों को दे सकते हैं। और अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। तो आज तो हम बना रहे हैं मूंग दाल और पालक का चीला। आप चाहें तो इसमें और वेजीज भी डाल सकते हैं। तो बस मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और इस बात का ज़रूर ध्यान रखें, हमने यहाँ पे सोडा नहीं डाला है और ना ही बेकिंग पाउडर डाला है और ना ही हम यहाँ पे इनो का इस्तेमाल करने वाले हैं, यानी कि फ्रूट सॉल्ट भी नहीं डालेंगे। तो बस हमने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। आपको बहुत अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेना है और मिक्स करते करते ही आप देखेंगे कि जो बैटर है ये एकदम फ्लफ़ी हो गया है। इसीलिए मैंने बोला था रात को आप इसे भिगो के ज़रूर रखें। तो बस एक पैन आप तैयार कर लें, थोड़ा सा गर्म कर लें और इसके बाद मैं इस तरीके से चम्मच से थोड़ा सा तेल स्प्रेड कर देती हूँ ताकि नीचे से चिपके ना। और अब ये हम बैटर ले लेते हैं और इसके ऊपर हम इस तरीके से पोर कर देते हैं। तो जितना आपको चाहिए, जितनी मोटाई रखनी है, आप उस तरीके से उसमें डालें। मैंने यहाँ पे पाँच चम्मच डाल दिया है और इसके बाद मैं इसको फैला लेती हूँ। तो इस तरीके से आप इसको फैला लें अच्छे से।
तो जब ये अच्छे से फैल जाएगा, अब आप इसके ऊपर यहाँ पे कुटी हुई लाल मिर्च जो है वो इसमें स्प्रेड कर सकते हैं ताकि दिखने में भी ये बहुत अच्छा लगे। तो ये देखिए मैंने अच्छे से चुटकी से इसमें फैला दिया है। और अब हम इसे ढक्कन लगा के बिल्कुल लो फ्लेम पे रखेंगे दो मिनट के लिए, या ऊपर से जब तक ये पक नहीं जाता तब तक के लिए। तो ये देखिए मैं इसको अब पलट लेती हूँ। तो ये बहुत हल्का हल्का पकना बहुत ज़रूरी है। चाहें तो आप इसकी आँच तेज करके थोड़ा सा इसको डार्क भी कर सकते हैं, लेकिन इसका फ्लेवर ना ऐसे ही अच्छा आएगा जब आप इसे हल्का हल्का सा इसको पकाएंगे। तो बहुत ज़्यादा डार्क नहीं होना चाहिए। और इसको अब आप तेल लगा के अच्छे से जैसे हम नॉर्मल सेक लेते हैं वैसे ही आप इसको सेक लें। चाहें तो आप बटर यूज़ कर सकते हैं, चाहें तो आप ऑलिव ऑयल यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने बहुत कम तेल यूज़ किया है और ये हमारा एक चीला हो गया रेडी। तो बस इसको प्रेस कर करके हम इसको जितनी भी आपको ब्राउनिंग चाहिए आप उतनी ब्राउनिंग इसमें ला सकते हैं। और ये देखिए एकदम बढ़िया सा टेक्सचर इसका एकदम रेडी हो गया है। तो है ना मज़ेदार। तो चलिए एक और बना लेते हैं। उसी पैन में हम वापस से डाल देते हैं वही वाला बैटर। तो मैंने पिछली बार लिया था पाँच चम्मच, इस बार भी मैं पाँच चम्मच ले लेती हूँ और इसको अच्छे से स्प्रेड कर लेते हैं। चाहे तो आप इसे पतला भी बना सकते हैं, लेकिन आप इस तरीके से बनाएंगे जैसे मैं बना रही हूँ, थोड़ी सी मोटाई रहेगी लेकिन खाने में इतनी ज़बरदस्त लगेगा, एकदम पैनकेक जैसा। तो बस इसको ढक के दो मिनट पका लेते हैं और जैसे पहले पकाया था बिल्कुल उसी तरीके से आपको इसे पकाना है। और इसको पलट के भी आप अच्छे से इसको सेक लें और ऑयल लगा लें इसमें। वैसे तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन ऑयल लगा लेंगे तो थोड़ी सी ब्राउनिंग अच्छी आ जाती है। तो ये हमारे झटपट से बनने वाले चीले बिल्कुल रेडी हो गए हैं और बच्चों को बड़ों को ज़रूर पसंद आएंगे। तो आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मुझे फॉलो कर सकते हो इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी। रेसिपी देखने के लिए thank you.